हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए एक बहुत अच्छी जॉब recruitment लेके आ रहे हैं और ये निकल के आ रही है UKSSC से जूनियर इंजीनियर यानी कि जेई इलेक्ट्रिकल, सिविल और मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए जॉब recruitment निकल के आ रही है। परमानेंट जॉब है, रेगुलर जॉब है, सैलरी बहुत अच्छी 44,000 मिल जाएगी। इसी के अलावा कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, फ्रेशर कम्प्लीटली एलिजिबल है। तो अगर आप इस पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इसका फॉर्म बहुत पहले आ चुका था बट मैं इसकी वीडियो नहीं बना रहा था क्योंकि इसको जो भरने का तरीका है वो क्लियर नहीं था, बट अब क्लियर हो गया है तो इसलिए मैं इस पर वीडियो बना रहा हूँ। तो जिनको इससे रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन है वो मुझसे पूछ सकते हैं और बाकी इसकी सारी डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। So friends, welcome to my channel civil engineering destination. For regular job updates चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसी के अलावा आप सबके लिए एक बहुत अच्छी न्यूज़ निकल के आ रही है। अगर आप लोग एक सिविल इंजीनियर हैं, अगर आप लोग फ्रेशर हैं, स्टूडेंट हैं, ग्रेजुएट हो चुके हैं, एक्सपीरियंस वाले हैं, फ़र्क नहीं पड़ता, हम आपके लिए free civil engineering training programme लेके आ रहे हैं। सिविल गुरुजी की तरफ से बहुत अच्छा मौका है जहां पे आप लोग ट्रेनिंग तो कर ही सकते हैं, ट्रेनिंग के साथ साथ अपने लिए एक अच्छी खासी अर्निंग भी कर सकते हैं। पच्चीस से तीस हज़ार रुपये हर महीने आप लोग यहाँ बैठे कमा सकते हैं। सिविल गुरुजी यहाँ पे आपको ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड करता है, ऑफलाइन भी करता है। सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए आपको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं कि जो एक्चुअल में ज़रूरत होती है किसी भी साइट पे, किसी भी organization में काम करने के लिए, वो यहाँ पे आपको मिल जाती है। 50 प्लस से ज़्यादा ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं, जैसे कि बिल्डिंग डिज़ाइन करना, हाईवे करना, क्वांटिटी निकालना, जियो टेक्निकल, आपके बीटेक के सारे सेमेस्टर की जानकारी, फ्रीलांसिंग कैसे कर सकते हैं, ब्रिज ब्रिज कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं, ये सारे कोर्सेज, सारी ट्रेनिंग प्रोग्राम यहाँ पे आपको मिल सकते हैं। फिफ्टी फिफ्टी प्लस से ज़्यादा ट्रेनिंग प्रोग्राम है, तो जो लोग चाहते हैं यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। इसी के अलावा यहाँ पे इनके जो टॉप एडुकेटर्स हैं वो यहाँ पे आपको चीज़ें सिखाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं हंड्रेड डेज़ की आपकी ट्रेनिंग चलने वाली है एसडीओ प्रोग्राम की, तो जो लोग चाहते हैं यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। इसी के अलावा यहाँ पे आपको रिफर एंड अर्न का भी ऑप्शन है। अगर आप अपने किसी फ्रेंड फ्रेंड को लाते हैं और अगर वो किसी ट्रेनिंग प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करता है तो उसकी फ़ीस से एक जो इंसेंटिव होता है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ताकि इससे आपकी अच्छी खासी अर्निंग हो जाए। तो जो लोग चाहते हैं यहाँ पे as soon as possible enrol कर सकते हैं। एसडीओ का लाइफ टाइम मेंबरशिप प्रोग्राम है, सिर्फ 847 इंजीनियर के पास ही ये मौका है कि वो यहाँ पे इनरोल कर सकते हैं। बाकी इसकी सारी जानकारी डिस्क्रिप्शन में भी दी गई है, आप चाहे तो इस नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। बात कर लेते हैं सीधे recruitment के बारे में। ये निकल के आ रही है उत्तराखंड की तरफ से, उत्तराखंड एसएससी की तरफ से recruitment निकल के आ रही है। इसका नोटिफिकेशन देखिए बहुत पहले आ गया था, बट मैं इस पे वीडियो नहीं बना रहा था, जानबूझ के नहीं बना रहा था, क्योंकि देखिए इसके एडवर्टाइजमेंट के हिसाब से इसमें ऑल ओवर इंडिया लोग अप्लाई कर सकते हैं। बट जब मैंने इसका फॉर्म भरा और जब मैंने पता किया तो पता चला कि सिर्फ ऑल ओवर इंडिया के नहीं, अगर आप सिर्फ और सिर्फ उत्तराखंड के निवासी हैं, अगर आपके पास उत्तराखंड का डोमिसाइल है या फिर आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट उत्तराखंड से है, तभी आप लोग यहाँ पे देखिए अप्लाई कर सकते हैं, वरना आप लोग यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो ये यहाँ की मेन बात है जो मैंने यहाँ पे आपको बता दी है। तो किसी और स्टेट वाले हैं तो आप लोग वीडियो छोड़ सकते हैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, बस एक बार कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। बट अगर उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पे आगे वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। इसका फॉर्म भरना देखिए स्टार्ट हो गया है पंद्रह बारह से। इसी के अलावा देखिए इसकी लास्ट डेट जो रखी गई है अट्ठाईस एक दो हज़ार बाईस रखी गई है और इसी के अलावा फीस भरने की लास्ट डेट यहाँ पे इसकी तीस एक दो हज़ार बाईस रखी गई है। इसी के अलावा देखिए यहाँ जो एक्सपेक्टेड डेट है एग्ज़ाम होने की वो जून 2022 में रहने वाली है, ठीक है। कुछ वैकेंसीज बैकलॉग की हैं, कुछ वैकेंसीज करंट भी हैं, सभी के बारे में यहाँ पे हम प्रॉपर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, रिजर्वेशन के हिसाब से देख सकते हैं। वेतननामा आप यहाँ पे देख सकते हैं 44,900 यहाँ पे आपकी स्टार्टिंग सैलरी रहने वाली है लेवल सिक्स के हिसाब से। एज लिमिट यहाँ पे आपकी 18 टू 42 ईयर्स यहाँ पे रख दी गई है, ठीक है। तो आई थिंक ये बात भी क्लियर हो गई होगी। इसी के अलावा क्वालिफिकेशन में अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा कर रखा है किसी भी कॉलेज से तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर बीटेक किया है और अगर डिप्लोमा के बाद किया है तो उस केस में आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। बट अगर ट्वेल्थ के बाद सीधे बीटेक कर लिया है तो देखिए यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। मिनिमम मिनिमम क्वालिफिकेशन डिप्लोमा यहाँ पे मांग ली गई है। यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर आपका एक रिटन एग्जाम रहेगा जो कि आपका ओ एम आर शीट पे रहने वाला है, जो कि आपका एम सी क्यू टाइप रहने वाला है, जो कि दो घंटे का होएगा और सौ मार्क्स का यहाँ पे आपका पेपर रहने वाला है, ठीक है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है। और देखिए यहाँ पे अलग-अलग विभाग है, वहाँ पे से अलग-अलग वैकेंसी निकल के आ रही है, कहीं पे से पाँच निकल के आ रही है, कहीं पे से चार निकल के आ रही है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप दस वैकेंसी देख सकते हो, ठीक है। सबकी एज लिमिट मोर और लेस लगभग सेम ही है। इसी के अलावा जो सैलरी है वो भी मोर और लेस लगभग सेम ही है। सबको हम लोग देखिए डिस्कस नहीं कर पाएंगे, तो जिनको हम लोग कर पा रहे हैं उनको हम कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख सकते हैं वैकेंसीज फिफ्टीन निकल के आ रही हैं। सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल तीनों मिला के यहाँ पे निकल के आ रही हैं, ठीक है। Age limit again eighteen to forty two years रख दी गई है। इसी के अलावा थोड़ी सी हम इसकी और बात कर लेते हैं। तो आ, इसकी देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर मैंने आपको बता दिया है। पेपर यहाँ पे आपका रिटर्न रहने वाला है। वैकेंसी बहुत सारी है, कुल मिला के आई थिंक कुछ 76 के आसपास वैकेंसी है, तो हम सबको डिस्कस नहीं कर पाएंगे, बट जो जो मेन मेन है मैंने आपको यहाँ पे बता दी है, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसीजर लगभग सबका सेम ही है। अगर यहाँ पे देखिए आपका सिलेक्शन प्रोसीजर एग्जाम रहने वाला है और यहाँ पे आपकी वन बाय फोर की नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे रहने वाली है, ठीक है। तो एग्जाम अगर क्वेश्चन क्वेश्चन अगर आप लोग गलत करते हैं तो यहाँ पे आपकी नेगेटिव मार्किंग भी हो जाएगी, ठीक है। ये खैर मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। बाकी इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है और इसी के अलावा इसकी लास्ट डेट भी मैंने आपको क्लियर कर दी है, सैलरी भी मैंने आपको बता दी है। अगर हम इसके सेंटर्स की बात कर लेते हैं तो सेंटर आपको सिर्फ और सिर्फ उत्तराखंड में ही मिलेंगे, इसके अलावा और कहीं भी नहीं मिलने वाले हैं।
बाकी रिजर्वेशन भी सिर्फ उत्तराखंड वालों को ही मिलेगा, एज पर नॉर्म्स ही मिलने वाला है, ठीक है। बाकी थोड़ी सी इसकी आ, बात कर लेते हैं, फीस वीस सब यहाँ पे आपको पता चल जाएगी, तो जो लोग चाहते हैं यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बात आ रही थी कि सर यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आपको चले जाना है, ठीक है। यहाँ पे जाने के बाद आप जाके कैंडिडेट रजिस्टर हेयर या फिर आप यहाँ पे लॉगिन करना चाहते हैं तो लॉगिन भी कर सकते हैं। बाकी अगेन इसकी जो हमारी वेबसाइट है उस पर भी मैंने इसे गवर्नमेंट जॉब के सेक्शन में पूरी तरह से अपडेट कर दिया है, तो जो लोग चाहते हैं गवर्नमेंट जॉब के सेक्शन से भी जाके यहाँ पे एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। बाकी इसकी सब जानकारी डिस्क्रिप्शन में भी दी गई है। तो फिलहाल इसी के अलावा जो और job updates हैं, चाहे फिर वो गवर्नमेंट जॉब की हो या फिर प्राइवेट जॉब की हो, वो अगर आपने किसी में अप्लाई नहीं किया है तो आप लोग देखिए प्लीज़ कर दीजिए। बच्चों की बहुत ज़्यादा कमेंट आती है कि सर मुझे जॉब नहीं मिल रही है, मैं बहुत टाइम से चैनल को फॉलो कर रहा हूँ या फिर कर रही हूँ। तो बेटा देखिए उसके पीछे रीज़न ये है कि बेटा देखिए आप लोग और ज़्यादा ट्राई करिए, अपनी सीवी स्ट्रांग बनाइए, कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। अगर आपको अपने लिए नौकरी चाहिए तो बेटा औरों से अलग करना पड़ेगा। मैं आप सबको यही बोलना चाहूँगा कि देखिए नौकरियों की हालत इस समय बहुत बुरी है, नौकरी ज़्यादा नहीं है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको नौकरी मिले तो you have to be one of the best of the best, और आपको भीड़ से अलग खड़ा होना पड़ेगा और उसके लिए अपनी एक अलग पहचान बना पहचान बनानी पड़ेगी। उसके लिए देखिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। इसीलिए देखिए कभी भी मेहनत करने से पीछे मत भागिए, इम्प्रूव होने से पीछे मत भागिए। At the end of the day आपको ही ये चीज़ बेनिफिट मिलने वाली है, ठीक है। तो I think बात समझ में आ गई होगी।